अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे एकदम क्रीमी और चीज़ी chickensandwiches. बहुत माइल्ड मसालों के साथ ही sandwich बनते हैं। बच्चे तो बस खाकर इसके दीवाने हो जाएंगे, इतना पसंद आएंगे उनको। साथ में बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाले हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार sandwiches हैं। चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक pan के अंदर एक चम्मच तेल गरम कर लेंगे। आप चाहें तो आधा तेल आधा butter ले सकते हैं। अब इसमें दो tbsp बारीक कटी प्याज डाल देंगे और हल्का सा प्याज को सॉफ्ट कर लेंगे। जब प्याज सॉफ्ट हो जाएगी, आधा कप डाल देंगे इसमें उबला हुआ और श्रेड किया हुआ chicken. तो तकरीबन 100 ग्राम chicken था, उबाल कर उसके रेशे अलग कर लिए मैंने। थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे डेढ़ दो मिनट के लिए। अब एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च, एक चौथाई टीस्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून कुटी लाल मिर्च और एक चौथाई टीस्पून मैंने oregano डाला इसमें। मसाले बहुत हल्के फुल्के से हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक मिर्च आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब हल्का सा इसको फ्राई करेंगे डेढ़ से दो मिनट के लिए। और अब इसमें एक tbsp डाल देंगे मैदा। मिलाएंगे इसको, हल्का सा भूनेंगे तीस सेकंड के लिए। और अब इसमें आधा कप दूध डाल देंगे। उबला हुआ दूध है, फ्रिज का रखा हुआ यूज़ कर सकते हैं आप, कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं। और बस इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। डेढ़ से दो मिनट में जब मैदा पकने लगेगा तो मिक्सचर गाढ़ा होने लगेगा। अब इसमें एक cheese cube डाल देंगे। प्रोसेस चीज़ यूज़ कर रही हूँ मैं, आप मोज़रेला भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके मेल्ट हो जाने तक इसको पका लेंगे। जब चीज़ मेल्ट होने लगेगी, इसमें हम दो tbsp के करीब fresh cream भी डाल देंगे, या फिर आप दूध की मलाई डाल सकते हैं, या फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा रिचनेस आ जाती है इसमें। और इस तरह से sandwiches के अंदर फिल करने के लिए हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। इधर हम garlic butter बना लेंगे। चार tbsp salted butter लिया हुआ है मैंने। और इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे एक चौथाई टीस्पून और एक टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन या ग्रेट किया हुआ लहसुन डाल देंगे और थोड़े से हरे धनिए के पत्ते डाल देंगे। और बस ये हमारा garlic butter तैयार है। इधर हम ब्रेड के slices लेंगे और इसमें हमने जो फिलिंग तैयार करी हुई है chicken की, इसको हम इवनली स्प्रेड कर देंगे। दो से तीन tbsp के करीब स्टफिंग आपको स्लाइस पर लगानी है और दूसरा स्लाइस इसके ऊपर इस तरह से रख देना है। अब हमने जो garlic butter बनाया हुआ है वो हमें इसके ऊपर इस तरह से लगा देना है। एक ही साइड में मैं लगा रही हूँ, आप चाहें तो दोनों साइड में इसको लगा सकते हैं। और बस अब हमें इसको थोड़ा सा इसके ऊपर चीज़ ग्रेट कर लेनी है, लेकिन ये ऑप्शनल है, आप विदाउट चीज़ भी इसको बना सकते हैं अगर आप ऊपर से चीज़ नहीं लगाना चाहते। तो चीज़ डालने के बाद थोड़ी सी मैंने कुटी हुई लाल मिर्च और हरा धनिया इसके ऊपर डाल दिया है और अब हम इसको बेक कर लेंगे। मैं इसको बेक कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो इसको pan के अंदर भी ढक कर cook कर लें, चीज़ मेल्ट हो जाएगी। low flame पर तकरीबन पाँच छः मिनट के लिए आप इसको pan के अंदर पका सकते हैं। इधर मैंने 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर अवन को प्री हीट कर लिया था 10 मिनट के लिए और बस पाँच मिनट के लिए 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर मैं इसको बेक कर लूँगी। पाँच मिनट में ये एकदम परफेक्टली चीज़ मेल्ट हो जाएगी और एकदम बढ़िया सा क्रिस्प भी हो जाएगा बाहर से ये।
और बस यहाँ पर हमारे इस तरह से ज़बरदस्त से sandwiches बनकर तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये, बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाले हैं। मैंने इसमें चिकन का इस्तेमाल किया, लेकिन अगर आप चिकन यूज़ नहीं करना चाहते तो बॉयल्ड एग भी आप यूज़ कर सकते हैं छोटे छोटे से क्यूब्स में काट कर, या फिर आप पनीर भी यूज़ कर सकते हैं छोटे छोटे से क्यूब्स में काट कर चिकन की जगह पर। और बहुत मज़ेदार, बहुत ही आला किस्म के हमारे ये sandwich तैयार हैं। बच्चों को खिलाएं या फिर बड़ों को खिलाएं, हर किसी को ये sandwich बहुत पसंद आते हैं। अंदर से एकदम सॉफ्ट इनका टेक्सचर है और बाहर से Crispy हैं। अंदर जो फिलिंग है वो बहुत टेस्टी है। बहुत ही मज़े के sandwiches बनकर रेडी होते हैं ये। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। मेरी वीडियो आप कौन से मुल्क और कौन से शहर से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में मुझको ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे आपके बारे में जानकर बहुत अच्छा लगता है। और अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।